अस्सलामुअलैकुम। आज हम आपके साथ Mujaffarnager ki Famous Tahari ki recipe share करेंगे। तो देखिए, कुकर में हमने ded bade chammach oil को गर्म करने के लिए रख दिया है। अब हम इसमें कुछ साबुत मसाले ऐड कर देंगे। 1 tea spoon jeera, एक Badi elaiche, 5 से 6 Kali Mirch, एक Dalchini ka tukda, एक tejpatta, 2 Hari elaiche, 3 long. इनको हम कुछ सेकंड के लिए इसी तरह से पका लेंगे। एक हमने ये pyaz ली है जिसको बारीक टुकड़ों में कट कर लिया है। Pyaz को हम गोल्डन फ्राई कर लेंगे। देखिए, pyaz हमारी गोल्डन फ्राई हो गई है। अब हम इसमें 1 tea spoon लहसुन का पेस्ट ऐड कर देंगे, हाफ टी स्पून अदरक का पेस्ट। 1 मिनट के लिए हम इनको भून लेंगे। ये हमने कुछ पाउडर मसाले लिए हैं, 1 tea spoon dhaniya powder, half tea spoon haldi powder, 1 tea spoon laal mirch powder, 1 tea spoon namak। Namak और मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं। पानी शामिल कर देंगे इसमें। देखिए, मसाले को हमारे पकते हुए 3 से 4 मिनट हो गई हैं। अब हम इसमें कुछ सब्जियां ऐड कर देंगे। एक हमने ये tamator लिया है, इसको बारीक टुकड़ों में कट कर लिया है। एक मीडियम साइज़ का ये Aalo लिया था जिसको छील करके बारीक टुकड़ों में कट कर लिया है। Adhi Katori mator ली है। Adhi Katori से कुछ कम हमने ये Udad Daal ली थी जिसको धो करके 15 मिनट पहले भिगो दिया था। मिला देंगे इनको। अब हम इसमें कुछ और मसाले ऐड कर देंगे। 1/4 tea spoon हमने methi Dana लिया है, 1/4 tea spoon kalonji, half tea spoon कुटा हुआ dhaniya, हाफ टी स्पून sauf का पाउडर। थोड़ा सा हम इसमें ये पानी डाल देंगे और कुकर का हम कवर करके सब्जियों को फिफ्टी परसेंट कुक कर लेंगे। देखिए, सब्जियों को हमारी पकते हुए 7 से 8 मिनट हो गई हैं। इससे ज़्यादा हम इनको नहीं पकाएंगे। पानी में हमारे एक बॉईल आ गया है। ये हमने 1 गिलास कच्चा Basmati chawal लिया था जिसको आधा घंटा पहले भिगो दिया था। चावल हमने 1 गिलास लिया है तो पानी इसमें हमने ये 1.5 गिलास ही शामिल किया है। ये हमने 2 Hari Mirchon को बारीक टुकड़ों में कट कर लिया है। 8 से 10 पुदीने के पत्ते, बारीक कटा हुआ dhaniya। आपके पास पुदीना अवेलेबल हो तो आप इसको ज़रूर से डालें, इससे जो Tahari का जो टेस्ट है वो बहुत अच्छा आता है। कुकर को अब हम बंद कर देंगे और हाई फ्लेम पे हम इसमें एक सीटी लगा लेंगे।
देखिए, कुकर में हमारे एक सीटी आ गई थी, उसके बाद हमने इसको इसी की स्टीम में छोड़ दिया था। तहारी हमारी बनकर तैयार है, अब हम इसको डिश आउट कर लेंगे। आपको हमारी ये तहारी की रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक करें और इस तरह की और रेसिपीज़ देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।